नमस्कार, अब हम लोग PAEDIATRICS के एक नए टॉपिक में बात करेंगे, respiratory distress soon after birth. जन्म के तुरंत बाद रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस क्यों होता है, उसके डिफरेंट कॉजेस, उसकी डायग्नोसिस कैसे बनाएंगे, उसे ट्रीट कैसे करेंगे, उन सारी चीजों पर अब हम बात करेंगे। Respiratory Distress In New Born का क्या पैरामीटर है, इसको सबसे पहले समझना जरूरी है। उसके बाद हम इसके मोस्ट कॉमन कॉजेस के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम उन पैरामीटर्स की बात करेंगे जिसकी मदद से हम रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस को डिफाइन करते हैं। वो चार पैरामीटर, उनको देख लें हम। यहां पर मैं आपको समझाना चाहता हूं उन चारों रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस को डिफाइन करने वाले पैरामीटर्स को। ग्रंटिंग, ग्रंटिंग का मतलब साउंड का प्रोडक्शन ड्यूरिंग एक्सपिरेशन। एक्सपिरेशन के समय साउंड प्रोड्यूस होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इस दौरान पार्शियली क्लोज्ड ग्लॉटिस की वजह से ग्रंटिंग एक स्पेशल साउंड प्रोडक्शन होता है एक्सपिरेशन के समय। ग्रंटिंग का पूरा कॉन्सेप्ट समझ लें। ग्लॉटिस क्लोज्ड होता है, इसके कारण क्लोज्ड एयरवे के अगेंस्ट एक्सपायर करना है, तो इसके कारण expiratory end expiratory pressure raise कर जाता है। उस एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर के रेज करने के बाद ग्लॉटिस खुलता है, जिसके कारण एक स्पेशल आवाज निकलती है जिसे हम ग्रंटिंग साउंड कहते हैं। तो रैपिड एक्सहेलेशन ऑफ एयर की वजह से ये साउंड प्रोड्यूस होता है। तो यहां पर एक्सपिरेशन क्यों हुआ, कैसे हुआ? क्लोज्ड एयरवे की वजह के अगेंस्ट एक्सपिरेशन करने का प्रयास हो रहा है, इसके कारण एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर बढ़ जाता है। इस तरीके का ग्रंटिंग या, अ, जो साउंड प्रोडक्शन है, अक्सर आप खिलाड़ियों के द्वारा भी सुनते होंगे। तो उसमें क्या होता है, सेम यही प्रोसेस होता है। वो, अ, अपना फ्रस्ट्रेशन या फोर्सफुल इस तरीके से एंड एक्सपिरेशन प्रेशर जब वो निकालते हैं तो उह की आवाज आती है। पहला पैरामीटर ग्रंटिंग। दूसरा, रिस्पिरेटरी रेट 60 टाइम पर मिनट से ज्यादा हो जाए यानी टैकिपनिया। तीसरा, चेस्ट का रिट्रैक्शन। इस इमेज में हम देख सकते हैं चेस्ट का रिट्रैक्शन ड्यूरिंग इंस्पिरेशन। आप इस पोजीशन पर देख सकते हैं चेस्ट का रिट्रैक्शन है। एक्सपिरेशन में नॉर्मल, इंस्पिरेशन के समय चेस्ट का रिट्रैक्शन होना और साइनोसिस के फीचर्स, सेंट्रल साइनोसिस के फीचर, इसमें से कोई भी एक प्रेजेंट हो, ग्रंटिंग हो, टैकिपनिया हो, चेस्ट का रिट्रैक्शन हो या सेंट्रल साइनोसिस हो, तो हम इसमें से किसी भी एक के प्रेजेंट होने पर रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस की कंडीशन मानते हैं। इसके कॉजेस क्या हैं, इसको देख लें। इसके कुछ कॉजेस रिस्पिरेटरी हैं और कुछ नॉन रिस्पिरेटरी हैं। तो इसमें रेस्पिरेटरी कॉजेस में क्या होगा उसको देख लें। यहां रेस्पिरेटरी में पल्मोनरी कॉज है या फिर एक्स्ट्रा पल्मोनरी कॉज है, उसको देख लें।
यहां पर respiratory respiratory distress syndrome, TTN, transient tachypnoea of newborn, neonatal pneumonia, MAS जिसका मतलब है meconium aspiration syndrome, pulmonary haemorrhage, pneumothorax, congenital lung disease, ये सारे के सारे पल्मोनरी कॉजेज हैं। इस तरीके के रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस को आप इमेजिन करें, लंग्स के आसपास के हिस्सों में कोई प्रॉब्लम है, जैसे अपर एयरवे में प्रॉब्लम, लो, लोअर एयरवे में प्रॉब्लम, मीडियास्टिनल कोई मास है, रिब केज की कोई एबनॉर्मेलिटी है या डायफ्रैग्मेटिक कोई पैथोलॉजी है, इसके कारण सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। तो यहां पर हम लंग्स और लंग्स के आसपास के हिस्से की बात कर रहे हैं। अगर रेस्पिरेटरी कॉज नहीं है, नॉन रेस्पिरेटरी कॉज है, तो उसमें कार्डियक हो सकता है, न्यूरोमस्कुलर हो सकता है, मेटाबॉलिक हो सकता है, हेमेटोलॉजिक कोई कॉज हो सकता है जिसकी वजह से रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस हो रहा हो। यहां पर हम लोग टीटीएन और एचएमजी, जिसका दूसरा नाम आरडीएस भी है, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो RDS means respiratory distress syndrome, जिसे हम हाइलाइन, हाइलिन मेम्ब्रेन डिजीज भी कहते हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे। इसके अलावा हम TTN, transient tachypnoea of newborn, इन दोनों के बारे में हम डिटेल्स में पढ़ेंगे। ध्यान रखिएगा, यहां पर बहुत सारी प्रॉब्लम्स के बारे में हम लोगों ने चर्चा किया, लेकिन रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस के जो कॉजेज हैं वो मोस्ट कॉमन हैं TTN, transient tachypnoea of newborn, respiratory distress syndrome RDS जिसे हाइलिन मेम्ब्रेन डिजीज भी कहते हैं। इसके अलावा मेकोनियम एस्पिरेशन सिंड्रोम होता है। बहुत कम कॉजेज में हम इन्फेक्शन या फिर पीपीएचएन की बात करते हैं या न्यूमोथोरैक्स को रखते हैं या फिर नॉन पल्मोनरी कॉजेज, जिसमें मैंने आपको बताया था कार्डियक कोई कॉज हो सकता है, कॉन्जेनाइटल हार्ट डिजीज हो सकती है या हेमेटोलॉजिकल कॉजेज के बारे में मैंने आपको बताया था। इसके अलावा मेटाबॉलिक एबनॉर्मेलिटीज भी हो सकती हैं या फिर पॉलीसाइथीमिया हो सकता है, अपर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन हो सकते हैं। ये कॉजेज हैं लेकिन ये लीस्ट कॉमन हो, लेस कॉमन होते हैं, इस वजह से हम इन पर फोकस नहीं करेंगे। हम इन्हीं तीनों के बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे इस टॉपिक में। जब भी हम रिस्पिरेटरी रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस के बारे में बात करेंगे तो इन्हीं तीनों प्रॉब्लम्स को हम डिटेल में लेकर के चलेंगे। लेकिन बेसिक आउटलाइन कहां का रीजन है उसको यहां पर ध्यान में रखना जरूरी है। तो हम लोगों ने कौन-कौन से कॉजेज पढ़े हैं उसको यहां पर इस इमेज में इमेजिन कर लें तो ज्यादा बेहतर होगा। हमने पढ़ा था पल्मोनरी कॉजेज के बारे में, इसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था एक्स्ट्रा पल्मोनरी, यहां पर आसपास के रीजन के हिस्से में हम लोगों ने बात किया था। तो वो यहां पर रिब्स हो सकती हैं, यहां मीडियास्टिनम का ये पार्ट हो सकता है जहां पर कोई ट्यूमर हो या मास हो, इसके कारण भी दिक्कत हो सकती है, या फिर नीचे की ओर आप देखेंगे तो डायाफ्राम भी हो सकता है। तो मैंने आपको बताया लंग्स, लंग्स का पल्मोनरी जो कॉज है उसके बारे में तो हमें पढ़ना ही है। यहां पर ध्यान रखना है कि, अ, रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस यहां रिब्स की वजह से हो सकता है, मीडियास्टिनल मास की वजह से हो सकता है, नीचे डायफ्राम की वजह से हो सकता है, और ऊपर जो एयरवेज जहां से एयर आ रही है उनकी वजह से भी हो सकता है। तो इसीलिए एक्स्ट्रा पल्मोनरी कॉजेज कई सारे हैं, आसपास के जितने स्ट्रक्चर्स हैं वहां फोकस करना है। फिर पल्मोनरी, एक्स्ट्रा पल्मोनरी, फिर उसके बाद ये दोनों ही कॉजेज जब छोड़ दिए जाते हैं तो तीसरा कॉज आता है नॉन रेस्पिरेटरी। नॉन रेस्पिरेटरी में हम इन ब्लड वेसल्स के कॉजेज को सोचेंगे, यहाँ कार्डियक कॉजेज को सोचेंगे जिसमें कॉन्जेनाइटल कार्डियक कोई प्रॉब्लम है या फिर एनीमिया है या फिर कोई और हेमेटोलॉजिकल डिसऑर्डर है, मेटाबॉलिक कोई प्रॉब्लम है जिसके कारण रेस्पिरे-, रेस्पिरेशन में डिस्ट्रेस हो सकता है। तो चलिए कुछ वन लाइनर्स को हम यहां पर सॉल्व कर लेते हैं। Most common cause of respiratory distress in pre term child. इस तरीके से जब कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो most common cause of respiratory distress in pre term child hyaline membrane disease होता है। मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि हाइलिन मेम्ब्रेन डिजीज का दूसरा नाम है रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम। ये most common respiratory distress, uh, disorder है प्री टर्म इन्फेंट्स में। इस दौरान tachypnoea, retraction, grunting, nasal flaring और हाइपॉक्सिक फीचर्स देखने को मिलते हैं। एक्सरे की फाइंडिंग में हमें volume loss, hazy, ground, ground glass appearance lungs का देखने को मिलता है। यहां पर प्री टर्म बेबीज में रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस का कॉज हाइलिन मेम्ब्रेन डिजीज को क्यों हम समझ सकते हैं, इस बात को इस तरीके से लिंक करें कि यहां पर, अ, जो भी सरफेक्टेंट है वो बने नहीं हैं। सरफेक्टेंट बने नहीं हैं, इसके कारण लंग एक्सपेंड नहीं कर पाएगा, इसके कारण सांस लेने में दिक्कत होगी प्री टर्म बेबी को। इस दौरान आप देखेंगे लंग एक्सपेंड नहीं कर पाएगा तो लंग्स का वॉल्यूम लो होगा, और इस दौरान जो एक्सरे के फाइंडिंग होते हैं उसमें क्लासिकल डिफ्यूज रेटिकुलो ग्लैनुलर यहां पर फाइंडिंग होती है जिसे ग्राउंड ग्लास अपीयरेंस कहते हैं। यहां पर देखिए रेटिकुलर, रेटिकुलो ग्रैनुलर अपीयरेंस होता है, दाने दाने जैसा डिफ्यूज रेटिकुलो ग्रैनुलर अपीयरेंस जिसे ग्राउंड ग्लास अपीयरेंस कहते हैं, वो देखने को मिलती है। तो यहां एक्सरे की फाइंडिंग हमें ध्यान रखना है।
वॉल्यूम का लॉस क्यों हुआ? क्योंकि लंग एक्सपेंड ही नहीं कर पाए। लंग एक्सपेंड नहीं कर पाए तो इसलिए बच्चे को सांस लेने में तकलीफ तो होनी ही है। इसलिए प्री टर्म बेबीज में जहां सरफेक्टेंट बने नहीं वहां पर रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम या hyaline membrane disease respiratory distress का मोस्ट कॉमन कॉज है। इसके बाद अगर टर्म चाइल्ड में पूछा जाए most common cause of respiratory respiratory distress in term child, तो ये क्या हो सकता है? TTN, transient tachypnoea of newborn, इसका मोस्ट कॉमन कॉज होगा। इसको भी हमें याद रखना है। ट्रांजिएंट टेकिपनिया ऑफ न्यूबॉर्न को समझने से पहले थोड़ा सा हम नॉर्मल कंडीशन को समझ लें, उसके बाद हम ट्रांजिएंट टेकिपनिया ऑफ न्यूबॉर्न की बात करेंगे। यहां पर टीटीएन को बाद में डिस्कस करेंगे, सबसे पहले हम नॉर्मल सिचुएशन को समझ लेते हैं। कोई बेबी इंट्रायूट्राइन यहां पर आप देख सकते हैं फीटस को, और ये लेबर के दौरान नॉर्मल कंडीशन में इसके लंग्स में कुछ अमाउंट में फ्लूइड होता है जो कि इसके लंग्स के भीतर भरा होता है। ये नॉर्मल कंडीशन है। जब लेबर पेन होता है तो उस दौरान वेजाइनल डिलीवरी के समय पेरीनेटल एपिनेफ्रिन सर्ज होता है। वेजाइनल डिलीवरी के समय लेबर के प्रोसेस में पेरीनेटल एपिनेफ्रिन सर्ज होता है जो लंग्स के भीतर पड़े हुए इस लिक्विड को एब्जॉर्ब करने में मदद करता है। जो लंग का लिक्विड है वो एब्जॉर्ब कर जाता है और इस दौरान मैकेनिकल ड्रेनेज होता है जिसके कारण नॉर्मल ट्रांजिशन देखने को मिलता है। आप देखेंगे लंग्स का ये फ्लूइड आसपास के रीजन में एब्जॉर्ब हो गया और ये पूरा का पूरा खाली हो जाता है। लेकिन अगर ऐसा ना हो तो, तो ऐसा कब नहीं हो सकता है, ऐसा कब नहीं होगा? आप समझ सकते हैं लेबर की वजह से पेरीनेटल एपिनेफ्रिन रिलीज हुआ। अगर elective caesarean section without labour करा दिया जाए तो इसके कारण क्या होगा? इसके कारण ये लंग्स के भीतर फ्लूइड रिटेन रहेगा जिसके कारण ट्रांजिएंट टेकिपनिया ऑफ न्यूबॉर्न हो सकता है। तो इसके कारण रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस हो सकते हैं। सबसे बड़ा इसका रिस्क फैक्टर यही है, elective caesarean delivery without labour. इसमें क्या होगा? लंग्स के भीतर का फ्लूइड अंदर पड़ा रहेगा। दूसरे रिस्क फैक्टर में टीटीएन के दूसरे रिस्क फैक्टर हैं maternal diabetes, macrosomia, caesarean section, male sex, maternal asthma, delivery at lower gestational एज। तो ये तो खैर हमें उतना याद नहीं रखना है, हमें ये याद रखना है और इस बात को याद रखना है कि elective caesarean section without labour करने पर टर्म बेबीज में ये प्रॉब्लम होती है। जो टीटीएन है, जो टर्म बेबीज में रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस का मेजर या मोस्ट कॉमन कॉज है। तो जैसा कि हम लोगों ने देखा, टर्म चाइल्ड बोले या फिर सिजेरियन सेक्शन का भी नाम ले तो भी आप यही आंसर देंगे। Most common cause of respiratory distress term child born after caesarean section. तो इसका भी कॉज मैंने आपको बताया टीटीएन, हमें याद रखना है, इसका क्या बेसिस है उसको मैंने आपको समझाया। Most common respiratory distress in a term child जिसे मैकेनिकल वेंटिलेटर की जरूरत पड़े, तो टर्म चाइल्ड है, आप देखें टर्म चाइल्ड है लेकिन ऐसा रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस जिसमें वेंटिलेटरी सपोर्ट की जरूरत पड़े, तो ये क्या मतलब हुआ, इसको थोड़ा सा समझना जरूरी है। यहां पर जो क्वेश्चन मैं पूछना चाहता हूं उसको तभी आप समझ पाएंगे जब ट्रांजिएंट टैकिपनिया ऑफ न्यूबॉर्न को समझ पाएंगे। यहां पर इंट्रायूट्राइन जो पल्मोनरी फ्लूइड है उसका डिलेड क्लियरेंस होने की वजह से हुआ है। इसमें नॉर्मल रेस्पिरेशन बर्थ पर रहता है। Mid respiratory distress four to six hour पर स्टार्ट होता है, पीक्स 24 आवर पर होता है और धीरे धीरे करके ये रिकवर हो जाता है। यहां पर इंट्यूबेशन की जरूरत नहीं पड़ती है। इसका रिस्क फैक्टर हमने पढ़ा था सी सेक्शन। इस तरीके के मामलों में हमने देखा था सी सेक्शन या प्रेसिप, या प्रेसिपिटस वेजाइनल डिलीवरी भी इसके रिस्क फैक्टर हो सकते हैं। इसमें हमें किसी भी तरीके का इंट्यूबेशन कराने की जरूरत नहीं पड़ती है। लेकिन अब हम जिस रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस की बात कर रहे हैं टर्म चाइल्ड में, जहां वेंटिलेटरी सपोर्ट या मैकेनिकल वेंटिलेशन की जरूरत पड़ सकती है, वो कौन सा कॉज हो सकता है? तो ऐसे कॉजेज होते हैं मेकोनियम एस्पिरेशन सिंड्रोम में ऐसा होता है। मेकोनियम एस्पिरेशन सिंड्रोम में नियोनेट्स मेकोनियम को एस्पायर कर जाते हैं। इस दौरान आप देखेंगे मेकोनियम उनके लंग्स में होगा ड्यूरिंग और बिफोर डिलीवरी। आप देखेंगे मेकोनियम एस्पिरेशन सिंड्रोम में न्यूबॉर्न इन्फेंट्स के द्वारा मेकोनियम को एस्पायर कर लेने की वजह से ये प्रॉब्लम होती है। तो यहां पर मेकोनियम एस्पिरेशन सिंड्रोम में एंटीबायोटिक्स देंगे, वार्म केयर करेंगे मदर के द्वारा, रेडिएंट वार्मर के द्वारा, वेंटिलेटर के द्वारा, और ऑक्सीजन थेरेपी भी देना पड़ेगा यहाँ मास्क और हुड की मदद से। ये सारी चीजें हमें करना पड़ता है। यहाँ जो बात हमें याद रखनी है वो है वेंटिलेटर सपोर्ट।
तो most common respiratory distress term child requiring ventilatory support, ये किस वजह से होता है? मोस्ट कॉमन कॉज क्या है? मेकोनियम एस्पिरेशन सिंड्रोम इसका मोस्ट कॉमन कॉज है। इसके बाद respiratory distress post term child में क्या होगा, जिसको पोस्ट टर्म चाइल्ड में, तो इसका भी कारण मेकोनियम एस्पिरेशन सिंड्रोम को ही माना गया है। तो अब तक हम लोगों ने रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस को तीन तरीके से पढ़ा, प्री टर्म, टर्म और पोस्ट टर्म। यहां पर प्री टर्म में हमने क्या बताया? हमने बताया हाइलिन मेम्ब्रेन बना ही नहीं था, सही बात है। इस दौरान फिर हमने बात किया ट्रांजिएंट टेकिपनिया, टर्म चाइल्ड में हमने बात किया ट्रांजिएंट टेकिपनिया ऑफ न्यूबॉर्न, इसकी बात किया टर्म चाइल्ड में। फिर पोस्ट टर्म में हमने बात किया, पोस्ट टर्म में इन जनरल मेकोनियम एस्पायर कर ही जाते बच्चे, तो इसलिए मेकोनियम एस्पिरेशन सिंड्रोम को हमने बताया। तो आप समझ सकते हैं यहां पर जो भी फ्लूइड था वो एब्जॉर्ब नहीं हो पाया, यहां पर हाइलिन मेम्ब्रेन नहीं बनी, यहां पर मेकोनियम को एस्पायर कर लिया, इसलिए प्रॉब्लम होती है। कुछ और कंडीशंस थे, जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर कोई बेबी टर्म ही है लेकिन उसने मेकोनियम को एस्पायर कर लिया है, और टर्म है लेकिन मेकोनियम को उसने एस्पायर कर लिया, तो नॉर्मली एस्पिरेशन पोस्ट टर्म तक हो ही जाता है, लेकिन अगर टर्म का भी बेबी ले लेता है तो भी हम देखेंगे वेंटिलेटरी सपोर्ट देना पड़ता है। तो टर्म में वैसे तो मोस्ट कॉमन है टीटीएन है, लेकिन टर्म में अगर वेंटिलेटरी सपोर्ट देने की जरूरत पड़े तो उस समय एमएएस को हम आंसर रखेंगे। टीटीएन में हमें वेंटिलेटरी सपोर्ट की बहुत ज्यादा जरूरत नहीं पड़ती है, इस बात को याद रखिएगा।